प्रेजेंट टाइम में हर एक कंट्री यह चाहती है कि वह किसी न किसी रूप में mars पर पहुंचकर वहां पर अपनी प्रेजेंस को साबित करे। इसी के चलते इस जुलाई दो हज़ार बीस में तीन मिशंस mars पर लॉन्च किए गए, जिनमें से यूनाइटेड अरब अमीरात का hope Mars मिशन और चाइना का tianwen one mission बीस जुलाई और तेईस जुलाई को लॉन्च किया जा चुका है। वहीं नासा का Perseverance Mars twenty twenty rover mission आने वाली तीस जुलाई को यानी कल लॉन्च कर दिया जाएगा। वैसे इस जुलाई दो हज़ार बीस में mars पर चार मिशन लॉन्च किए जाने थे, लेकिन जो चौथा मिशन था जिसमें एक रोवर रशिया और यूरोपियन स्पेस एजेंसी के जॉइंट वेंचर से डेवलप कर कर mars पर भेजा जाना था, वह अपनी टेस्टिंग्स पूरी न होने के चलते डिले हो गया और इसको mars पर अब दो हज़ार बाईस में लॉन्च किया जाएगा। mars पर भेजे जाने वाले हर एक मिशन के लिए अपना एक बेस्ट टाइम पीरियड आता है, जिसमें mars हमारी पृथ्वी के काफ़ी ज़्यादा करीब होता है, जिससे mars पर भेजे जाने वाले हर एक मिशन के लिए यह एक अपॉर्चुनिटी होती है कि वह mars पर कम टाइम पीरियड में पहुंच सके। और यह ट्रांजेक्टरी हर छब्बीस महीनों में एक बार आती है। इस बार इस टाइम पीरियड में यानी कि जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी में जिन Mars मिशन को लॉन्च किया गया है उन सभी मिशंस में अपनी खुद की यूनिक क्वालिटीज़ हैं और लगभग हर एक मिशन mars पर पहुंचकर अपनी अलग अलग एक्सपेरिमेंट्स को अंजाम देगा। तो आज के इस वीडियो में हम mars पर भेजे गए इन्हीं मिशंस के पर्पस के बारे में आपको बताएंगे, तो वीडियो को लास्ट तक पूरा जरूर देखिएगा। वैसे तो जुलाई दो हज़ार बीस में जितने भी मिशंस लॉन्च किए गए हैं वह सभी मिशन लगभग फरवरी दो हज़ार इक्कीस में mars के ऑर्बिट में दाखिल होंगे, लेकिन सबसे पहले तेईस जुलाई दो हज़ार बीस में चाइना के द्वारा लॉन्च किए गए अपने पहले indigenous Mars mission Tianwen one के बारे में बात करते हैं। यह मिशन पूरी तरह से चाइना की होम ग्रोन टेक्नोलॉजी पर आधारित है। यह ऐसा पहला मिशन है जिसमें किसी देश के द्वारा mars पर भेजे जाने वाले स्पेसक्राफ्ट में ऑर्बिटर, लैंडर और रोवर तीनों चीजें शामिल हैं। चाइना का यह मिशन उसके मून पर भेजे गए चैंग फोर मिशन पर आधारित है और इस tianwen one mission के रोवर और लैंडर का डिज़ाइन चाइना के चैंग फोर मिशन के लैंडर और rover U two two rover के डिज़ाइन से काफ़ी ज़्यादा मैच करता है। यह tianwen one orbiter ग्यारह से लेकर तेईस फरवरी के बीच में mars के ऑर्बिट में इंजेक्ट होगा और लगभग तेईस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक इसका रोवर mars के सरफेस पर सॉफ्ट लैंडिंग करने की कोशिश करेगा। इसके Mars ऑर्बिटर में मीडियम और हाई रेजोल्यूशन कैमरास का यूज़ किया गया है, जिसकी मदद से mars के सरफेस की मैपिंग सौ से दो मीटर्स की एक्यूरेसी के साथ की जा सकती है और साथ ही कई सारे मैग्नेटोमीटर, स्पेक्ट्रोमीटर और सब सरफेस रडार्स का भी इसमें यूज़ किया गया है, जो कि मार्शियन एटमॉस्फेयर की डीप स्टडी करने के काम में आएगा।
Tianwen one mission के रोवर में भी कई सारे इंस्ट्रूमेंट्स का यूज़ किया गया है, जिससे कि इसके सरफेस की डीप स्टडी आसानी से की जा सके। इसमें ground penetrating radar, magnetic field detector और सरफेस कंपाउंड डिटेक्टर का यूज़ किया गया है, जिसकी मदद से मार्शियन सरफेस से लगभग सौ मीटर्स नीचे तक की इमेजेस को आसानी से कैप्चर किया जा सकेगा और इसके मैग्नेटिक फील्ड के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारियाँ हासिल की जा सकेंगी। Tianwen one spacecraft के इस रोवर को सोलर पैनल्स की मदद से एनर्जी मिलेगी और यह लगभग नब्बे सोर्स यानी कि नब्बे मार्शियन डेज तक मार्शियन सरफेस में रिसर्च करने के लिए डिजाइन किया गया है। चाइना के tianwen one mission के इस रोवर का वेट लगभग दो सौ चालीस किलोग्राम का है, जो कि अपने एक हज़ार पाँच सौ पचासी किलोग्राम के लैंडर के साथ लैंडिंग करेगा। अगर चाइना के Tianwen one spacecraft के लैंडर की यह लैंडिंग सक्सेसफुली mars के सरफेस पर हो जाती है तो China, United States of America और सोवियत यूनियन यानी कि प्रेजेंट टाइम में रसिया के बाद ऐसा तीसरा देश बन जाएगा जिसने सक्सेसफुली mars के सरफेस पर अपने स्पेसक्राफ्ट को लैंड करवाया हो। और इस Mars मिशन की सक्सेस पर ही चाइना के आगे आने वाले manned Mars and moon mission का फ्यूचर डिसाइड होगा। अब mars पर भेजे जाने वाले अब तक के सबसे advance mission Perseverance Mars rover की डिटेल्स आपको बताते हैं। नासा का यह रोवर जेट प्रपल्सन लेबोरेटरी द्वारा डिज़ाइन और डेवलप किया गया है। इस रोवर की डिज़ाइन को दो हज़ार ग्यारह में भेजे गए क्यूरियोसिटी रोवर से लिया गया है और इस रोवर में अब तक के सबसे एडवांस सेवन साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स का यूज़ किया गया है। और इन सेवन साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स की डिटेल कुछ इस प्रकार है। पहला, planetary instrument for X-ray lithochemistry, जिसकी मदद से मार्शियन सरफेस पर मौजूद मटेरियल्स की स्केल का पता लगाया जाएगा। दूसरा, रडार इमेजर फॉर mars, जो कि एक ग्राउंड पेनेट्रेटिंग रडार है जो जेजरो क्रेटर की स्ट्रक्चरल लेयर्स, मीटेरॉइड्स और अंडरग्राउंड वाटर आइस की खोज में दस मीटर गहराई तक की इमेजेस को लेने में सक्षम है। तीसरा है Mars environmental dynamics analyser M E D A, जिसकी मदद से mars के एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर, हवा की speed, direction, air pressure, radiation और इसकी हवा में कितनी मात्रा में डस्ट पार्टिकल्स की मौजूदगी है उसका पता लगाएगा। पांचवा है Mars oxygen experiment I S R U, जो कि एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसकी मदद से यह इंस्ट्रूमेंट mars के सरफेस पर मौजूद कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मदद से वहां पर थोड़ी मात्रा में ऑक्सीजन को प्रोड्यूस करेगा, जो कि आगे आने वाले ह्यूमन फ्लाइट मिशंस और रॉकेट फ्यूल बनाने के लिए एक गेम चेंजिंग पॉइंट साबित होगी। इसमें लगे हुए सुपर कैम की मदद से यहाँ की रॉक्स में मौजूद केमिकल कंपोजिशन, इनमें मौजूद मिनरल्स की इमेजेस को हाई डिटेल्स के साथ कैप्चर किया जा सकेगा। यह सुपर कैम क्यूरियोसिटी रोवर में लगे चैम कैम का अपग्रेडेड वेरिएंट है, लेकिन जहां क्यूरियोसिटी रोवर में एक लेजर का यूज किया गया था, सुपर कैम में ऐसे दो हाई पावर लेजर्स का यूज किया गया है और साथ ही इसमें चार स्पेक्ट्रोमीटर्स का भी यूज किया गया है, जिसकी मदद से यहाँ के रॉक्स पर मौजूद पास्ट हैबिटेबिलिटी यानी पास्ट लाइफ के बायोसिग्नेचर्स को आइडेंटिफाई किया जाएगा। इसमें यूज किए गए मैस्ट कैम टू की मदद से किसी दूर के ऑब्जेक्ट को जूम करके उसकी डिटेल्ड इमेज और शॉर्ट वीडियोस को भी कैप्चर किया जा सकेगा। इन सभी इंस्ट्रूमेंट के साथ preservance Rover में एक सोलर पावर्ड हेलीकॉप्टर ड्रोन का भी यूज किया गया है, जिसका नाम इंज्यूनिटी है, जो कि mars के सरफेस पर सोलर पावर की मदद से कई सारी फ्लाई सॉर्टीज करेगा और रोवर के लिए आगे के रास्ते की कठिनाइयों को जानेगा। नासा द्वारा लॉन्च किए जाने वाले इस रोवर की कॉस्ट लगभग दो पॉइंट सात बिलियन यू एस डॉलर है और यह अब तक जितने भी रोवर्स mars पर भेजे गए हैं उन सब में सबसे ज्यादा एडवांस रोवर है। यह जेजरो क्रेटर पर लैंडिंग करके वहां के कई सारे राजों से पर्दा उठाएगा। हम इस mars रोवर के ऊपर एक डिटेल वीडियो कल अपलोड करेंगे, आप चाहें तो उसको देख सकते हैं। नंबर तीन पर आता है यू ए ई द्वारा बीस जुलाई दो हज़ार बीस को लॉन्च किया गया Hope Mars mission. United Arab Emirates का होप Mars ऑर्बिटर mars के ऑर्बिट में दाखिल होकर कई सारे ऐसे एक्सपेरिमेंट्स को करेगा जो कि अब तक किसी भी देश के द्वारा या किसी भी स्पेसक्राफ्ट द्वारा नहीं किए गए हैं। यह एक ऐसे ऑर्बिट में प्लेस होकर mars की ऑर्बिटिंग करेगा जिसकी मदद से यह मात्र पचपन घंटों में mars के इक्वेटर का एक राउंड पूरा कर लेगा, जिससे कि इसको mars के एक दिन के वेदर के बारे में जानकारी इकट्ठा करने में आसानी मिलेगी और साथ ही अपने अंदर लगे इंफ्रारेड कैमराज और स्पेक्ट्रोमीटर्स की मदद से मार्शियन एटमॉस्फेयर के बारे में भी जानकारी कलेक्ट कर सकेगा और साथ ही यह पता लगाएगा कि मार्शियन एटमॉस्फेयर के इतना कमज़ोर होने के क्या कारण हैं। यूनाइटेड अरब अमीरात का यह Mars मिशन उसके आने वाले भविष्य का एक हिस्सा है, क्योंकि यू ए ई के द्वारा अपनी प्रेजेंस को स्पेस फील्ड में बनाए रखने के लिए कई सारे स्पेस मिशंस को भेजे जाने का प्लान किया गया है, जिनमें मून और mars पर रोवर भेजने के अलावा सन इक्कीस सौ सत्रह में mars पर अपने नागरिकों के साथ भेजे जाने वाले मिशंस भी। और अगर यू ए ई सच में अपने प्लान के मुताबिक स्पेस में मिशंस को भेजता है तो वह अरब वर्ल्ड में स्पेस फील्ड में अपनी ऐसी बढ़त बना लेगा जिससे कि किसी दूसरे देश को उसको हरा पाना लगभग इम्पॉसिबल होगा। आज के इस वीडियो में इतना ही। चाइना के tianwen one mission के ऊपर हम एक डिटेल्ड वीडियो पहले ही बना चुके हैं और नासा द्वारा भेजे जाने वाले preservance Rover पर आपको एक डिटेल्ड वीडियो तीस जुलाई तक मिल जाएगा। तो अगर आपको इस वीडियो की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिए और Hindi Space चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही और स्पेस अपडेट रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।